नमश्मार दोसों आप शुबी का बहुत बहुत श्रागते जह दोसों आज को अधि़ के लिए बहुत ही जदा महत पून और आपके आने वाले वहिश के लिए बहुत एज़ादा खाश रहने वाले हैं जिए दोसों इसलिए आप इन्हें भूल कर भी मिशना करें और शुरू चुले कर अंतर तक देखिएगा दोसों इस वीडियो में आपके जीवन की ही कुछ ऐसी सचाई बताने वाले हैं आपके जुनकाल में रिलेटिव करने वाली कुछ ऐसे बाते बताने वाले हैं जिन्हें जानकर आपके पेरो तले जमिन की शुकने वाली है जे दोस्तों कुछ ऐसे इस्तती आपके जुनकाल में होंगे जिसे आप शुनकर यकीन नहीं करेंगे और दोस्तों आपको इनमें विश्वास भी होने वाले हैं हम दाविश ये कह शकते हैं जे दोस्तों बर्श आपसी निवेदर्बाश ही है कि वीडियो को शुरू से लेकर अंततक दिखेगा तो आए दोस्तों बात करते हैं उससे पहले दोस्तों जो भी अपने माबाक्शी प्यार करते हैं दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरू करें और कमेंट बॉक्ष में सच्चे मन से जय मादादी जरू लिखेगा चले दोस्तों बात करते हैं तो दोस्तों अब लोग जो है दिखाव में नहीं आते हैं और नहीं दिखावा करते हैं और दोसों इसका एक रिजन यह भी है कि जब भी आप बहुत खुश होते हैं और दोसों सो अपनी खुशी जाहिर करते हैं तो दोसों कुछ न कुछ एसा संक्रड़ आपके उपर जरूर आता है जिसjang आपकी खुशी दुख में बदल जाती है इसलिए आप लोग जो है जादा दिखावा और खुशी जाहिर नहीं करते इस विशादे दोस्तों आपको बता दी कि आप लोग अपने वैभार में बहुत ही मर्दार रहते हैं इसलिए शारी गर्ष जो है आपकी नेचर को पशंद क होते हैं कि आप लोग दूसरों की खुशी में अपनी खुशी देखते हैं शाथी दोस्तों आपको बता दे कि आप लोग दूसरों को पहले खुश रखते हैं फिर अपना खुशी देखते हैं चाहिए आपके उपर कितना भी टेंशन और कितना भी चिंता हैं क्यों नहों आ एक बात आपकी और है कि आप जब भी दुखी होते हैं तो दोस्तों आप लोग किशी जबी अपने दुख का कारण जल्दी नहीं बताते आप अपनी अपना जो दुख है जल्दी किसी से भी शेयर या परियों के साजा नहीं करते हैं और चुप चाप आप अकेले बैठ कर दोस्तों इसके शाधिम आपको बता दें कि बहुत बार आपके शाधिशा हुआ है कि आपको अपने ही लोग बहुत ज़्यदा दुख पहुंचाते हैं जिया दोस्तों यानि कि आप लोगों को अपने करीबी लोग ही जो है वो ज़्यदा तर कश्ट देते हैं दोस्तों एक तब होता है जब आपके अपने ही करीबी लोग आपको दुख पहुंचाते हैं आपके शाथ बुरा वैवार करते हैं आपके शाथ ऐसा अक्षर देखा गया है आपका बहुत बार अपमान विवा है आपकी मान श्रमान को अपने ही लोगों ने बहुत बार ठेज पहुंचाई लेकिन दोस्तों, आज हम आप शे एक शवाल कर रहे हैं, जो आपके शाहत हो रहा है, आकिर आपके शाहत होता ही रहेगा, अगर हाँ, तो दोस्तों कब तक होता रहेगा, आकिर कब तक यह जालिम दुनिया आपका फाइदा उठाते रहेगी, आपको धोखा कब तक मिलता रहे हैं जिसके लिए आप कारी कर रहे हैं जिसके लिए आप जी रहे हैं जे दोसों आपको हर चीज में शंगर्ष का शामना करना पड़ता है आपका हर काम शंगर्ष से ही पूरा होता है आपको जो चीज प्राप्त हुई है वह भी बहुत शंगर्ष और आपकी कड़ी मेहनत से ही आपको प्राप्त हुई है दोसों आपने किशी से भी अपने किशी से भी यह चीजें नहीं मांगी है कोई भी खेरियत से आपको यह चीज नहीं मिली है दोसों आपने बहुत ही मेहनत करके खुद की दिन रात एक करके जाग जाग कर आ दोस्तों, आपको थोड़ी शी शफलता क्या मिल जाती है, कि यह दुनिया आप से जनने लगती है, आपको नीचे गिराने की कोशिज करने लगती है, पिछले कुछ शालों से आपकी आर्थी की सिती में भी भरी गिरावट आई है, जिए दोस्तों आपको बता दी कि आपका ज शमान नहीं किया, उपर शे आप से यह लोग मिठा मिठा बात करते हैं, लेकिन अंदर शे ही यही लोग आपके उपर क्या करते हैं, यह तो आपको खुद पता ही होगा, जिए दोस्तों, आप भी इनके बारे में अच्छी तरीके से जानते हैं, जिए लोग अंदर शे आप बिल्कुल ही शाप-शाप मुझ पर होती है, लेकिन दोस्तों, आप उपने दिल में कोई भी पाप नहीं छुपाते हैं, जिए दोस्तों, अपने अंदर दिल में आप कोई भी बात नहीं रखते, और इसी वयवार के चलते, लोग आपको अंदर ही अंदर पशन नहीं करते, दोसों मैं आप शी कहना चाहूँगा कि आप ये आदत को बिलकुल भी ना बदलें दूसरे लोग चाहे किसी तरह हो लेकिन दोसों आप उपनी आदत बिलकुल ना बदलें क्यों दोसों आपकी यही आदत आपको लोगों से अलग बनाती है आप पर हमेशा से लोग अलग अलग इंजाम भी लगाते हैं आपने जिसको अपना मान शमान दिया है उन्होंने ही आपको टाइम टाइम पर शाथ छोड़ा है दोसों आप हमें कमेंट में बताइएगा क्या मैं गलत बोलाओं आपने जिनका भी शाथ दिया है आज वो आपके शाथ खड़ा है क्या वो आपको पुछता है क्या वो आपकी मुश्किल समय में आप से कंदे मिलाकर खड़ा है क्या जिन दोसों इन शबी का जबा मिलेगा नह दोसों आप बिल्कुल भी निराश ना हो दिल छोटा ना करें आपको हम बता दें कि आपके लिए जो आने वाला शमय होगा दोसों गरहों की गोशर की सिती के शाथ बहुत यह अच्छा रहने वाले हैं और आने वाले शमय में आपका भी जिवन पावश्य बदलेगा और आने वाला शमय आपके लिए कुछ इस परकार चैंज होने वाली है जिसे दोस्तों आपकी जुनकाल में खुशियां ही खुशियां रहने वाली है जिसे दोस्तों हम आपको बता दें कि बगवान शिंदेव का शिरबाद अब आने वाले शमय में आपके उपर पढ़ने वाले हैं जिन्होंने भी आपके इशात गलत किया है जिन्होंने भी आपका अपमान किया है और दोसों जिन्होंने भी आपको ठेस पहुचाई है दोसों उनका हिशात बगवान शिर्देव अविश करेंगे आपको इशिप इतना करना है कि आपको इशा लोगों से दूरी बना कर रखन जिया दोसों लेकिन अगर कोई एशी बात है कि आप एशी रिस्ता नहीं तोड़ सकते हैं आपकी बहुत करीबी लोग है यानि कि आपका भाई है आपका बहन है या फिर आपके शिसलाल पक्ष के कोई भी व्यक्ति ही क्यों ना हो जिया दोसों आपकी पतनी अगर आप शेद दूर नहीं जा रही है तो दोसों आप इतना तो कर ही शक्ते हैं कि आप इनसे बात भी करना बन कर दें जिया दोसों जितनी भी खुश के कम से कम बात करें क्योंकि दोसों जाहिर शी बात है कि आप में भी अब बहुत कुछ शेहन क करने की भी हद होती है और कोई लिमिट होती है कोई शीमा होती है स्रादिन दोसों आपको बटा दें कि जब ऐसी लोग आपको क responder आ does कि नहीं है आपका दर्दर नहीं शमझते हैं आपकी फिलिंग अपको ठेश divine चाहते हैं यहों के हैं तो आपको मान शमान नहीं देते हैं तो दोस्तों ऐसे लोगों से आपको कुछ करना नहीं है शिर्फ आपको इन से दूरी बना कर रखनी है जिया दोस्तों बात सित आपको इन से बिलकुल ना करना है और साधी दोस्तों आपको बिता दी कि आपको निर देने करने के लिए अपके कार्यों में या्त करते हैं। को या flirting करते हैं दूस्तो इसी किर आप उन्हें हमेशा याद कीजी गा कुए तो दूस्तों ये आपके जूनकाल में हमेशा शुब्रकार ही आपको देने वादे होंगे है दूस्तों अंत विडियो हैं अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब किजिएगा शाथी बैल आइकन को पेश करकी और परस्लेट किर दिएगा जे दोस्तों इससे हमारी आने वाली वीडियो आप तो सबसे पहले पहुंचेंगी